नमस्कार, मैं Dr. Mithilesh Kumar, cancer रोग विशेषज्ञ, भूतपूर्व प्राध्यापक एवं विभागाध्यक्ष, cancer विभाग, PMCH पटना। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही जटिल एवं व्यापक रूप से फैले, फैलने वाला cancer के बारे में, जिसे बोलते हैं गिल्टी का cancer. यह गिल्टी अपने आप में हम लोग एक मेडिकल टर्म में बोलते हैं ट्यूमर। ये गिल्टी अपने आप में बहुत ही बहुत ही व्यापक रूप में हमारे शरीर में मुंह से लेकर के और जांघ तक समूचे समूचे अंग में फैला रहता है। इस गिल्टी का cancer होने से हम पहचानने में हमें बहुत परेशानी होती है, इसके इलाज में बहुत देरी हो जाती है। तो इसे पहचाने हम कैसे, बहुत सिंपल तरीका से पहचाने, यह यह जानना आज हम इस इस बारे में जानकारी दे रहे हैं। पहला है कि मुंह या गला के पास में कहीं गिल्टी हो, जैसे यहाँ गिल्टी हो, तो ये गिल्टी को छूने से, ऐसे छूने से पता लगेगा कि बायां में गिल्टी है या दायां में गिल्टी है, दूसरे तरफ है, तीसरे और इस तरफ में नहीं है। ऐसे छूने से अगर हम एक ही छुएंगे तो नहीं पता लगेगा, अंगूठा से छुएं, अंगूठ छुएं, दूसरे डॉक्टर के यहाँ जाने की आवश्यकता नहीं है। हमें किसी दूसरे आदमी से बात करने का, अपने खुद विचार करके देखना है, अपने खुद देखना है कि हमें कहाँ गिल्टी है। अगर गिल्टी है और इस गिल्टी में दर्द नहीं है, और दूसरी बात कि गिल्टी बहुत ही कड़ा और फिक्स लगता है, ठोस लगता है और एक तरीका से वो वो ऐसा लगता है कि हिल नहीं रहा है, वहीं पर जकड़ा हुआ है, तो यह एक डाउटफुल गिल्टी है। ऐसे हालत में हमें अस्पताल में दिखलाना ज़रूरी है। ये गिल्टी छोटा इतना बड़ा हो सकता है, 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 सब तरीके का साइज का गिल्टी होता है। और ये गिल्टी हमें यहाँ हो, कांख में हो, यहाँ हो, इसको भी हमें अपने यह इस कांख में ऐसे करके देखने से, ऊपर से नीचे देखने से, आगे से पीछे देखने से आसानी से पता लगता है कि वहाँ कोई गिल्टी है कि नहीं। कपड़ा हटा करके, कपड़ा हटा करके ऐसे देखा, ऐसे देखा, ऊपर से देखा, नीचे से देखा, ये गिल्टियाँ छटकती हैं, छटक छटक के अपने पता लाएंगी। इस प्रकार की गिल्टी पेट में भी होते हैं, पेट में भी होते हैं। वो हम पेट पर जब पेट के दीवार पर ऐसे हाथ चलाएंगे तो वहाँ एक ऐसा, जैसे हम आपको यहाँ दिखला रहे हैं, यहाँ एक ऐसे लगेगा, ये लगेगा, ये ऐसा लगेगा कि ये गिल्टी है। ये गिल्टी छूने से महसूस होगा कि ये कड़ा है और ये कड़ापन होते हुए भी दर्द नहीं होगा। ये cancer वाली गिल्टी है, ये cancer वाली गिल्टी है और इसका निवारण जल्दी आवश्यक है। इसी प्रकार की गिल्टी ब्रेस्ट में होता है, स्तन में होता है, जो स्त्रियों के स्तन में होता है। ये गिल्टियाँ ऐसे हम आपको दिखला रहे हैं।
ये समझिए ये गिल्टी है, ये ऊपर चमड़ा है। इस चमड़ा से जब हम छुएंगे तो अगर ये ब्रेस्ट की गिल्टी हम चमड़ा से छुए और छटक गया, यहाँ देखिए ध्यान से देखिए इसका पीछे ये ये छटक गया तो ये cancer की गिल्टी नहीं है। ये हम ऊपर दबाए नीचे छटक गया तो ये cancer की गिल्टी नहीं है। ये नीचे दबाए हम ऊपर छटक गया, ये cancer की गिल्टी नहीं है। अगर गिल्टी छटकता नहीं है और दर्द नहीं है और कड़ापन है, ठोस है, तो यह cancer की गिल्टी होने की संभावना बहुत है। अब इसका जांच किसी भी अस्पताल से, किसी भी डॉक्टर से दिखला करके हमें करना ज़रूरी होता रहता है और इसके बाद ही हम बच सकते हैं कि इसका, इस cancer से हम कैसे निवारण पाएँ। अन्य प्रकार के भी गिल्टियाँ शरीर में पाए जाते हैं जो जो cancer नहीं होते हैं। वो सारी गिल्टियों का पहचान सिंपल है कि चमड़े के ऊपर से हम महसूस करें कि यह यहाँ गिल्टी है या नहीं है। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है कि हम दूसरे तरफ भी देखें, बायां भी देखें, दाहिना भी देखें। अपने आप पता लगेगा कि हमें बायां तरफ में गिल्टी है या दाहिना तरफ में गिल्टी है। ये गिल्टियाँ वास्तव में बहुत ही साधारण इलाज से ठीक हो जाती हैं और अगर देर होगा तब इसमें बहुत से परेशानी हो जाती है। जल्दी पकड़ना बहुत ही आसान है। गिल्टी को खुद पहचानिए और ख़ुद बताइए डॉक्टर को कि हमें यहाँ गिल्टी है, इसमें दर्द नहीं होता है, इसमें यह ठोस है, यह सॉलिड टाइप का है, यह फिक्स्ड है, या एकदम जकड़ा हुआ टाइप का लगता है। वो डॉक्टर उसका इलाज करेंगे, वो ठीक हो जाएगा। अगर एक साथ दस जगह गिल्टी आ गया, गला में आ गया, दोनों कांख में आ गया, काछ में आ गया, पेट में आ गया, तो पर भी घबराने की बात नहीं है। ऐसे cancer भी होते हैं जो बहुत तेज़ी से पूरे शरीर में फैलते हैं, काछ में, दोनों कांख में एक साथ आते हैं, पेट में एक साथ आते हैं, छाती में एक साथ आते हैं। इसका और भी तकलीफ़ होने लगता है। छाती में गिल्टी होगा तो उसमें सांस फूलेगा, खांसी होगा और इस खांसी के साथ में उसको कभी-कभी बहुत ज़्यादा कफ का बलगम जो होता है वो आने लगता है। और पेट में जब गिल्टी बहुत ज़्यादा होता है तो उसमें पेट में दर्द होता है, पेट में ऐंठन होता है और उस हालत में पेट में उल्टी या पतला पैखाना या कब्जियत होना, सब तरीके का पेट का तकलीफ़ होने लगता है। ये सारी गिल्टियाँ का जो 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 भी कारण है उसका इलाज बहुत आसान है। शर्त एक ही है कि हम इसको जल्दी पहचानें और जल्दी डॉक्टर के यहाँ, एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर के यहाँ जाएं। जैसे हम एक उदाहरण देते हैं कि अगर कोई लड़का स्कूल में पढ़ता है तो वो कोर्स का किताब पढ़ेगा तभी पास करेगा, अगर अखबार पढ़ेगा, मैगज़ीन पढ़ेगा तो नहीं पास होगा। उसी प्रकार गिल्टियों में गिल्टी के cancer का इलाज होगा, ब्रेस्ट के cancer का, ब्रेस्ट के गिल्टी के cancer का इलाज होगा, तभी वो cancer ठीक होगा। अगर छोटे जगहों में इलाज होते रहता है, छः छः महीना साल साल भर लोग इलाज कराते हैं, कभी कभी जो।
आयुर्वेदिक इलाज है उसका अलावा दूसरे जो इलाज हैं उसमें फंसे रहते हैं, अज्ञानतावश वो पड़े रहते हैं, वो मालूम नहीं होता है कि उनका जो बीमारी है वो इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है। वास्तविकता ये है कि जो cancer के जो सेल होते हैं, cancer के जो कीड़ा होता है, वो हर 21 दिन से 144 दिन पर डबल होता है। आज अगर किसी किसी व्यक्ति के शरीर में एक किलोग्राम का cancer का कीड़ा है तो 21 से 144 दिन के अंदर वो दो किलो होगा। किसी किसी व्यक्ति में इक्कीस दिन में, किसी में अट्ठाईस दिन में, किसी में छत्तीस दिन में, किसी में चालीस छियालीस दिन में, किसी में एक सौ चौवालीस दिन में वो डबल डबल होगा। वो फिर दो, जब दो किलो हो गया तो दो किलो से फिर चार किलो होगा, फिर चार किलो से फिर आठ किलो होगा, आठ से सोलह होगा, आठ से नौ या दस नहीं होगा। ऐसी अवस्था में जितनी जल्दी इलाज चालू हो उतना अच्छा है, उतना उतना उस व्यक्ति के लिए अच्छा है और चिकित्सक के लिए भी अच्छा है, जो इस बीमारी से उस मरीज़ का जान बचा सकते हैं, निवारण दे सकते हैं। पूरे ज़िंदगी के लिए ये गिल्टी का cancer ठीक होने वाला cancer होता है और हम ठीक करते हैं और मरीज मरीज़ ठीक होते हैं। इस इन्हीं शब्दों के साथ मैं आपको धन्यवाद देता हूँ और विराम लेता हूँ। धन्यवाद।